दोस्तों, इंग्लैंड को जीतने के लिए दो सौ सत्तासी रन बनाने थे, लेकिन इसके बाद ऑस्ट्रेलिया ने इंग्लैंड की बजा दी पूरी तरह बैंड। जी हां दोस्तों, वर्ल्ड कप का छत्तीसवां मैच इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया की टीम के बीच अहमदाबाद नरेंद्र मोदी स्टेडियम में खेला जा चुका है। जहां दोस्तों इस मुकाबले में इंग्लैंड ने टॉस जीतकर गेंदबाजी चुनी और उनका ये फैसला बेहद ही खराब साबित हुआ, क्योंकि दोस्तों जहां उन्होंने अपनी गेंदबाजी से तो कमाल का प्रदर्शन करा, लेकिन उनकी बल्लेबाजी आते ही पूरा मैच फिसल गया। जहां इस मैच में ऑस्ट्रेलिया की तरफ से डेविड वार्नर और ट्रेविस हेड कुछ ज्यादा कमाल नहीं दिखा पाए थे, क्योंकि 38 रन के स्कोर पर ये दोनों ही बल्लेबाज आउट हो गए थे। जहां वार्नर ने 15 रन बनाए थे तो हेड केवल 11 रन बना पाए थे। जहां इसके बाद स्टीवन स्मिथ ने कमाल का प्रदर्शन करते हुए 44 रन बनाए। जहां आज के मैच में लबुशेन लग रहा था कि एक शतक लगाने वाले हैं, लेकिन इकहत्तर रन के स्कोर पर उनको मार्क वुड ने आउट कर दिया और लबुशेन इकहत्तर रनों की बेहतरीन पारी खेलकर आउट हुए। जहां आखिरी में आकर कैमरून ग्रीन ने सैंतालीस रनों की शानदार पारी खेली तो स्टोइनिस ने भी 35 रन बनाए थे, लेकिन जैम्पा ने 19 गेंदों में उनतीस रनों की पारी खेली। इस वजह से ऑस्ट्रेलिया की टीम ने दो सौ छियासी रन बना दिए थे और वो ऑल आउट हो गई थी तीन गेंद पहले ही। जहां इस मैच में इंग्लैंड की तरफ से क्रिस वोक्स को चार विकेट हाथ लगी, आदिल रशीद ने दो विकेट लिए और मार्क वुड को भी दो विकेट हाथ लगी थी। इसके जवाब में जब इंग्लैंड की टीम टारगेट का पीछा करने उतरी तो फिर उनकी शुरुआत इस मैच में बेहद ही खराब रही, क्योंकि पहले ही ओवर में स्टार्क ने जॉनी बेयरस्टो को आउट कर दिया था और वो अपना खाता भी नहीं खोल पाए थे। लेकिन दूसरी तरफ डेविड मलन बेहतरीन बैटिंग कर रहे थे, लेकिन दूसरी तरफ स्टार्क ने जो रूट को भी आउट कर दिया था और रूट तेरह रन बनाकर आउट हुए थे। जहां इसके बाद बैटिंग करने बेन स्टोक्स उतरे और बेन स्टोक्स इस मैच में काफी धीमी बल्लेबाजी कर रहे थे और इसी बीच डेविड मलन ने अपने 50 रन पूरे कर लिए थे, लेकिन 50 रन पूरे करने के बाद वो अपनी पारी को और लंबा नहीं कर पाए और 103 रन के स्कोर पर पैट कमिंग्स ने उन्हें आउट कर दिया और मलन 50 रन बनाकर आउट हुए थे। जहां इसके बाद बैटिंग करने कप्तान जॉस बटलर उतरे, लेकिन बटलर केवल एक ही रन बना पाए और जैम्पा की गेंद का शिकार बने। जहां इसके बाद बेन स्टोक्स ने कमाल की बैटिंग करते हुए अपने 50 रन पूरे कर डाले थे, तो दूसरी तरफ मोइन अली कमाल की बैटिंग कर रहे थे, लेकिन एक सौ उनहत्तर रन के स्कोर पर एडम जैम्पा ने इंग्लैंड को बड़ा झटका देकर बेन स्टोक्स को आउट कर दिया और स्टोक्स चौसठ रन बनाकर आउट हुए थे। जहां उनके आउट होने के बाद कप्तान पैट कमिंग्स ने लिविंगस्टन को आउट कर दिया था और वो केवल दो रन बना पाए थे। जहां इसके बाद सारी उम्मीदें मोइन अली पर टिकी थी, लेकिन दोस्तों मोइन अली भी एक सौ छियासी रन के स्कोर पर एडम जैम्पा की गेंद का शिकार बने और मोइन अली बयालीस रन बनाकर आउट हुए थे। और इसके बाद ये मुकाबले में पूरी तरह ऑस्ट्रेलिया हावी हो चुका था। और इसके बाद दो सौ सोलह रन के स्कोर पर डेविड विली भी हेजलवुड की गेंद का शिकार बन गए थे और इसके बाद ऑस्ट्रेलिया की जीत पूरी तरह पक्की हो गई थी। और इसके बाद ऑस्ट्रेलिया की टीम ने इंग्लैंड को हराकर अपने पूरे 10 पॉइंट कर लिए हैं। और दोस्तों इंग्लैंड की टीम आज पूरी तरह वर्ल्ड कप की रेस से बाहर हो चुकी है।